दोस्तों जय हिंद, स्वागत है आप सभी का study with M S P P channel पर। दोस्तों ये यूपी स्पेशल से रिलेटेड सीरीज चल रही है, ठीक है, उसका ये आठवां, सातवां ये पार्ट है। छः वीडियो ऑलरेडी अपलोडेड हैं, इसके अलावा भी पाँच छः वीडियो और हैं उस प्लेलिस्ट में, उसको देख लीजिए। बहुत महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण चीज़ें मैंने उसमें करवाई हैं। ये पी वाई क्यू है बेसिकली, ठीक है, कहीं ना कहीं किसी न किसी परीक्षा में पूछा गया है, चाहे वो यूपी, यूपीपीएससी का हो या यूपी ट्रिपल एस सी का हो, कहीं ना कहीं ये पूछा गया है। और आगे भी संभावना है कि इन्हीं प्रश्नों में से आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि जो स्टैटिक पोर्शन है वो बदलता नहीं है और जो करंट है वो आपका चेंज हो सकता है, लेकिन स्टैटिक पोर्शन नहीं बदलेगा। तो इसको बहुत ध्यान से देखिए, बहुत अच्छे तरीके से देखिए। नहीं पता है तो नोट्स बना लीजिए, अदरवाइज़ आपका रिवीजन हो जाएगा अगर मान लीजिए पता है चीज़ें तो। इसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिएगा। इसकी पीडीएफ दे दूंगा मैं इस क्लास की, आप लोग टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहाँ से ले लीजिएगा, ठीक है। वहाँ पर भी मैं कुछ ना कुछ चीज़ें इनिशिएटिव, इनिशिएटिव जो है वो लेता रहता हूँ, कुछ ना कुछ भेजता रहता हूँ उसमें, ठीक है। बहुत सारी चीज़ें मैंने उसमें दे रखी हैं प्री से रिलेटेड, तो आप लोग ज्वाइन करके उसको भी वहाँ से भी आप अपना लाभ उठा सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं विदाउट एनी डिले, ठीक है। तो देखिए आज का जो पहला प्रश्न है ये पूछ रहा है इसमें कि कौन सी योजनाएं उत्तर प्रदेश बजट में 2020-21 में शामिल की गई थी। अब अगर ये प्रश्न देखकर आपके मन में ये सवाल उठता है कि जो बजट अभी 2023-24 का आया है, ठीक है, क्या उससे भी इस तरीके का प्रश्न बन सकता है? अगर आपके मन में ये प्रश्न उठ रहा है तो बिल्कुल एकदम सही उठ रहा है। मैंने पीडीएफ पूरी डाल रखी है, टेलीग्राम चैनल पे मैंने शेयर कर रखी है यूपी बजट की, ठीक है। मेन मेन चीज़ें मैंने उस पर शेयर भी कर रखी हैं, आप वहाँ पे ज्वाइन करके वो चीज़ें पढ़ सकते हैं, योजनाएँ वगैरह जो भी हैं, ठीक है। तो उसको आप पढ़ लीजिए, बढ़िया से पढ़ लीजिए। इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है, ठीक है। तो देखिए इसमें जब उस समय की बात है, ये बहुत रेलिवेंट नहीं है, लेकिन इनको याद रखिए, क्या पता अब की बार जो पूछा जाए उनमें ये इनमें से किसी एक को दे दे, है ना। तो जैसे इनमें से ये वाला है, ये पुरानी ये थी, मतलब इस बजट में नहीं थी ये 21-22 वाली में। तो ये तीन योजनाएं थी, आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना, मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना और मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना। ये तीन योजनाएं थीं, ये चौथी नहीं थी, ठीक है। तो क्या पता इन चारों में से एक कोई दे दे, तो याद रखिएगा इनको भी, और पूछ ले तीन अभी जो नई कुछ कुछ स्टार्ट हुई हैं, ठीक है, वो योजनाएं, तो उनको भी देख लीजिएगा आप, ठीक है। बजट अच्छे तरीके से देख के जाइएगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ए होगा, ठीक है। जल्दी जल्दी करते हैं इसको। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री स्वरोजगार योजना 2021 के लिए पंजीकरण आवेदन पत्र भरने के लिए क्या पात्रता इसका मानदंड नहीं है, इसमें पूछा है कि कौन सी जो है वो नहीं है। तो देखिए ये सभी हैं, है ना, ये सब चीज़ है। ये वाला नहीं है कि राज्य भी भारत के किसी भी नागरिक, मतलब राज्य का नागरिक होना चाहिए, वो स्पेशली यूपी का होना चाहिए, ठीक, ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
चलिए देखिए, देश का प्रथम भारतीय कौशल संस्थान कहाँ खोला गया है? तो ये कानपुर में, बहुत महत्वपूर्ण है, अभी भी पूछा जा सकता है, ठीक, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, पूर्वी उत्तर प्रदेश की पहली केबल कार सेवा कहाँ पे? ये महाराजगंज में, ए, मिर्ज़ापुर में, सॉरी <laughs> मिर्ज़ापुर में, ठीक, ये ध्यान रखिएगा, कन्फ्यूज़न ना हो, मिर्ज़ापुर में, ठीक। ब्लैक पॉटरी ये जीआई टैग कहाँ के लिए दिया गया है? तो ये निज़ामाबाद के लिए दिया गया है, वो कन्फ्यूज़न रहेगा तो ये ध्यान रखिएगा। ओडीओपी वाला जो एक मैंने वीडियो दे रखा है उसको ज़रूर देख लीजिएगा आप, उसको एक दो बार देख लीजिए, अगर नहीं भी देखना है तो कहीं से भी पीडीएफ उठा के पढ़ लीजिए आप उसको। ओडीओपी से एक प्रश्न हंड्रेड परसेंट पूछेगा, देख लीजिएगा आप, तो उसको पढ़ लीजिएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में कुछ कथन दिए हैं इसके बारे में कि भारत में गन्ने का सबसे बड़ा उत्पादक हब है, बिल्कुल सही है। दूध का भी है ये, ठीक है। चावल का उत्पादक नहीं है, आपको पता है अभी लेटेस्ट भी ये वेस्ट बंगाल ही है, ठीक है, सेकंड नंबर पे आता है, तो ये ध्यान रखिएगा। तो इसमें वन एंड टू ही सही है केवल, ठीक। अभी मैंने शेयर किया था टेलीग्राम चैनल पे, जो एज़ पर इकोनॉमिक सर्वे जो आया था उसके हिसाब से मैंने शेयर किया हुआ है पूरा, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा, उसको कहीं से भी पढ़िए, पढ़ लीजिए। लेकिन देखिए इसमें सुमेलन के लिए पूछा है कि कौन सा सही सुमेलित नहीं है, तो महिला समृद्धि योजना ये ठीक है, महिला सशक्त स्वशक्ति योजना भी ठीक है, ये महिला साम्राज्य योजना भी ठीक है। इस पर वैसे ये प्रश्न डिस्प्यूटेड था, ठीक है। राष्ट्रीय पोषाहार मिशन जो है ये 2003 में नहीं आया था, ये 2018 में था शायद, ठीक है। इसका एग्जैक्ट डेट अगर आपको पता हो तो कमेंट कीजिएगा। निम्नलिखित में से किस में उत्तर प्रदेश की एकमात्र ऑयल रिफाइनरी है? तो ये आपकी मथुरा में है सिर्फ, ठीक, ये ध्यान रखिएगा, मथुरा में है। उत्तर प्रदेश के मिर्ज़ापुर, भदोही, खमरिया में निम्नलिखित में से किस वस्तु का निर्माण होता है? तो भदोही, मिर्ज़ापुर, ये सब क्या कालीन भैया के नाम से याद है? <laughs> याद आ रहा है, तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। ये कालीन के लिए बहुत फेमस है, ओडीओपी में पूछता है ये प्रश्न, ठीक। देखिए इसमें दिया गया है, नीचे दो कथन दिए गए हैं, कारण उसका पूछा है। उत्तर प्रदेश में गन्ना तथा चीनी का उत्पादन महाराष्ट्र से अधिक है परंतु उत्पादकता कम है, तो बिल्कुल सही बात है। क्यों कारण बोल रहा है क्यों? तो महाराष्ट्र में अधिकांश चीनी मिलें सहकारी क्षेत्र की हैं, तो ये इसका कारण नहीं है। कथन और कारण दोनों सही हैं लेकिन सही व्याख्या नहीं कर रहा है ये, तो बी इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से कौन सा शहर निर्यात विकास का केंद्र नहीं है? तो देखिए इनमें से ये यहाँ भी है, यहाँ खुर्जा में भी है, मेरठ में भी है, ये प्रयागराज में नहीं है, ये ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक। ये देखिए ये थोड़ा पुराना ये है करंट, मतलब उस टाइम का रहा होगा ये 2018-19 में, लेकिन ये महत्वपूर्ण है, तो लगभग मोर और लेस अभी भी उतना ही है, ठीक है, करेक्ट आंसर उसका। उत्तर प्रदेश के औद्योगिक विकास में प्रादेशिक असंतुलनता, असंतुलनता के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो देखिए पश्चिमी उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक केंद्रीकरण है उद्योगों का, बिल्कुल सही बात है, देख लीजिए आप। पूर्वी उत्तर प्रदेश में ये ठीक है। औद्योगिक दृष्टि से बुंदेलखंड सर्वाधिक पिछड़ा है, तो बिल्कुल सही बात है, बुंदेलखंड बहुत पिछड़ा हुआ है और सरकारें उस पर काम भी कर रही हैं, ठीक है, तो इसमें से उपयुक्त सभी सही हैं।
उत्तर प्रदेश में सिंगल विंडो क्लियरेंस ये क्या है? तो ये बेसिकली ये औद्योगिक जो अनुमोदन के लिए ये बनाया गया है सिंगल विंडो क्लियरेंस, मतलब इधर उधर की जो चीज़ें हैं वो एक ही जगह पे जाके आपको सब हो जाए, एक मतलब आपको बार बार ऑफिस का चक्कर नहीं लगाना पड़ेगी। ये इसके लिए इस चीज़ के लिए इसका क्लियरेंस लेना है तो वहाँ जाइए आप, इसका लिए तो उस उस विभाग में जाइए, तो वो सब कम करने के लिए, ठीक है। तो ये ये याद रखिए, ईज़ ऑफ जो डूइंग बिजनेस है, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस वाला जो कॉन्सेप्ट है वो यही चीज़ है। अभी देखिए ये सब करने के बाद ही ईज़ ऑफ जो बिजनेस वाला है ये इंडेक्स, इसमें सेकंड नंबर पे है यूपी, ठीक है, एज़ पर जो बजट भाषण में दिया गया है, ठीक। तो याद रखिएगा इसमें पहले नंबर पे कौन है, कमेंट करके बताइए आप। उत्तर प्रदेश का कौन व्यापार कर जोन जो है वो अधिकतम कर आ, मतलब ये संग्रह करता है, तो कौन सा है? तो ये लखनऊ है, याद रखिएगा। पंडित दीनदयाल हस्तकला संकुल ये कहाँ पे है स्थापित? तो ये वाराणसी में है, है? याद रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। अभी यहीं पे वाराणसी में बहुत सारी योजनाएं, बहुत सारी चीज़ें चल रही हैं, ठीक है। आप बताइए एक प्रश्न कमेंट करके, आप अगर करंट में टच में रहते हैं, आप चीज़ों को पढ़ते हैं, एनालाइज करते हैं, तो समझ में आया होगा कि इसको किस विदेश के किस मतलब किसी विदेशी शहर के तर्ज पे इसको विकसित किया जा रहा है, विदेशी शहर के तर्ज पे इसको विकसित किया जा रहा है, तो वो कौन सा शहर है? अगर आप देश का नाम भी लिखेंगे तो मुझे लगेगा कि आपको पता है, ठीक है। शहर का नाम लिख दिए तो वेल एंड गुड, ठीक है। उत्तर प्रदेश की अर्थव्यवस्था के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है। तो देखिए ये उस उसी हिसाब से है, इसमें देखेंगे तो ये आपका सही है, राष्ट्रीय आय से प्रति व्यक्ति आय इसकी मतलब कम है, अंतर है। संपूर्ण देश की तुलना में कुल कर्मियों कृषकों की जो है वो कृषि में भागीदारी सहभागिता अधिक है, बिल्कुल सही बात है। संपूर्ण देश की तुलना में प्रति एक लाख जनसंख्या पर पंजीकृत कारखानों की संख्या उत्तर प्रदेश में अधिक है, तो ये नहीं है, ठीक है, तो वन एंड टू सही है इसका। उत्तर प्रदेश में विशिष्ट जो इकोनॉमिक जोन ई एस जेड जिसको बोलते हैं ना, इकोनॉमिक, ये क्या है, विशिष्ट आर्थिक जोन, ठीक है, उसके लिए पूछ रहा है कि कहाँ कहाँ खोला जा रहा है, तो ये मुरादाबाद, कानपुर, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये काफ़ी पहले की न्यूज़ है, ये चीज़ें तो अब बहुत आगे निकल चुकी हैं। उत्तर प्रदेश में मान्यता प्राप्त जो स्टॉक एक्सचेंज है वो कानपुर में है, है ना, याद रखिएगा इस चीज़ को। उत्तर प्रदेश में पारंपरिक औद्योगिक वस्तु क्षेत्र में उत्पादन, जो औद्योगिक वस्तु में उत्पादन सबसे अधिक किसका होता है, तो आपको पता है कि चीनी का बहुत अधिक मात्रा में उत्पादन होता है, है ना, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में उद्योग बंधु किस लिए हैं, तो ये औद्योगिक इकाइयों के समयबद्ध स्थापना सुनिश्चित करने के लिए इनकी नियुक्ति की गई है, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा। उद्योग बंधु बहुत टाइप के बंधु बनाए गए हैं, ठीक है।
उत्तर प्रदेश में खरीफ की फसल की बुआई, तो देखिए नॉर्थ में खरीफ की फसल की बुआई जो है आपको पता है कि जो जून जुलाई का महीना होता है उसी टाइम पे होता है। और रबी की अगर बात की जाए तो रबी की जो फसल होती है वो आपका इधर नवंबर दिसंबर में या अक्टूबर नवंबर से मान के चलिए, अक्टूबर लास्ट से और इधर नवंबर लास्ट तक, या नवंबर दिसंबर भी मान सकते हैं। ये जो दिया हुआ है ना, अगर रबी की पूछ ले तो ये अक्टूबर से दिसंबर मान सकते हैं आप, ठीक। चलिए, बाकी जो जायद की फसल होती हैं वो अप्रैल से मई के बीच में, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। रबी की जो फसलें होती हैं, जैसे ठंडी वाली फसलें होती हैं, तो ये ऐसे एक ट्रिक याद रखिएगा, कई बार पूछता है ये, रबी को सर्दी लगती है, ठीक है, तो सर्दी लगती है यानी कि जो सर्दियों में फसलें बोई जाती हैं वो रबी वाली होती हैं। आपका चना हो गया, गेहूँ हो गया, ठीक है, मटर हो गई, ये सब क्या है, ये सब रबी की फसलें हैं, ठीक है। और ख़रीफ़ वाली क्या है, जो आपकी जून जुलाई में बोई जाती हैं, जैसे आपका धान हो गया, ठीक है, और, और भी बहुत है, ठीक है। देखिए भारत में उत्तर प्रदेश किस पैदावार में सबसे बड़ा उत्पादक है, तो देखिए टोटल जो खाद्यान्न है उसके उत्पादन में आपका यूपी जो है नंबर एक पे है, ठीक, लगभग सत्रह दशमलव सेवन सेवन परसेंट टोटल जो खाद्यान्न उत्पादन हो, होता है भारत में, उसका सत्रह दशमलव सात सात परसेंट ये यूपी ही, मतलब उसकी भागीदारी जो है, हिस्सेदारी इतनी है, सत्रह दशमलव सात सात। महत्वपूर्ण डेटा है, याद रखिएगा, मेंस में भी काम आएगा ये, ठीक, तो ये याद रखिएगा। अच्छा, दलहन का याद रखिए, अभी जो इकोनॉमिक सर्वे मैंने बताया ना कि एक पीडीएफ मैंने शेयर की, शेयर की है टेलीग्राम चैनल पे, तो उसमें ये सब चीज़ें हैं। तो देखिए दलहन में, कुल दलहन में जो है आपका एमपी है, ये ध्यान रखिएगा पहले नंबर पे, और कुल तिलहन में कौन है, राजस्थान है। तो ये दोनों फैक्ट्स याद रखिएगा तीनों। और टोटल खाद्यान्न में अपना यूपी है ही है। उत्तर प्रदेश में आंवले का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है, तो ये प्रतापगढ़, यहाँ का वन, वन ओपी मतलब वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट भी यही है, आंवले का प्रोडक्ट। उत्तर प्रदेश में कौन सा जनपद दशहरी आम के लिए फेमस है, तो ये आप अब लखनऊ है, ठीक है, लखनऊ वाला जो एरिया है बहुत सारा, मतलब यहाँ पे दशहरी आमों की एकदम भरमार रहती है। आप बताइए अभी किस आम को एक जीआई टैग मिला है, बताइए आप, अभी हाल ही फिलहाल में मिला, मैंने शेयर भी किया था टेलीग्राम चैनल पे। उत्तर प्रदेश को भारत का शक्कर का कटोरा कहा जाता है, तो इसमें पूछा है उसमें कथन कौन सा सही है कौन सा नहीं सही है। तो ये देखिए, ये गन्ने का सर्वाधिक उत्पादन भी है, ठीक है, यहाँ पे ये सब है, चीनी मिलें भी है, अधिक हैं, ये उत्पादकों की संख्या सर्वाधिक नहीं है, तो ये जो कथन है वन टू थ्री सही है, ठीक। उत्तर प्रदेश की प्रमुख वाणिज्यिक फसल कौन सी है, गन्ना ही है। गन्ना जो वाणिज्यिक फसल है आपको पता है, बहुत सारे मतलब लगाए जाते हैं इसमें। उत्तर प्रदेश में किसान बही योजना, ये याद रखिएगा बहुत महत्वपूर्ण है, कई बार पूछा गया है, तो वो नाइनटीन नाइन्टी टू में ये शुरू की गई थी, ठीक है। दिया सलाई के लिए ये बरेली याद रखिएगा, जितना भी है ये सब बहुत महत्वपूर्ण है। ये सब आपकी इन सब प्रश्नों की संख्या बहुत अधिक देखने को मिलेगी आपको यूपीपीसीएस में, क्योंकि जब मेंस में आपका दो प्रश्न, दो पेपर जुड़े हैं, पाँच और छः, और ये सिर्फ और सिर्फ आपके क्या हैं, यूपी स्पेशल हैं, तो यूपी स्पेशल का जाहिर सी बात है आपका प्री में भी वेटेज बढ़ेगा, 110% बढ़ेगा, ठीक है। आप मान के चलिए कि 20 से 25 प्रश्न इस बार आपको देखने को मिलेंगे यूपी स्पेशल से, 20 तो देखने को मिलेंगे ही, ठीक। देखिए इसमें विशेषता दिया गया है, इसमें मैच करना है आपको। तो वाराणसी आपकी सांस्कृतिक और धार्मिक उसके लिए जानी जाती है, ठीक है। लखनऊ प्रदेश की राजधानी है ही है। अच्छा कमेंट करके बताइए लखनऊ कब बनी थी ये अपने प्रदेश की राजधानी। मैंने वो सब कराया है, जो इसका जो पूरी जो प्लेलिस्ट है ना उसमें मैंने सब कुछ बताया है, बेसिक से लेकर सब चीज़ें। झांसी में औद्योगिक केंद्र है क्या? बिल्कुल नहीं है, यही जो है सुमेलित नहीं है। मुरादाबाद पीतल उद्योग के लिए है, ठीक। भारतीय दलहन शोध संस्थान ये कहाँ पे है? कानपुर में है, ठीक है। नीचे दो दिए गए हैं, ये कथन कारण बताना है। कन्नौज इत्र शहर कहलाता है, बिल्कुल सही बात है। कन्नौज के सभी घर के निवासियों, सभी निवासियों के यहाँ इत्र का कारखाना है, उद्योग है, तो बिल्कुल गलत है ये, ठीक है। ए सही है आपका, आर गलत है, ठीक, ये याद रखिएगा। ऐसा थोड़ी है कि वहाँ सब सभी घरों में, हाँ मैक्सिमम हो सकता है बट सभी, सभी के पास नहीं है। अच्छा एक चीज़ बताइएगा, अभी करंट का है ये, करंट का है और महत्वपूर्ण है, यूपी का करंट है। बताइएगा कि ये जो कन्नौज का इत्र है इसकी एक प्रदर्शनी लगाई गई थी, कहाँ लगाई गई थी, किस शहर में, कमेंट करके बताइएगा आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, इसमें फिर से मैचिंग में आपको देखना है। तो देखिए इसमें बहुत एक दो चीज़ें भी आपको अगर पता हो, देखिए जैसे अलीगढ़ का ताला बहुत फेमस है, सी का वन, तो लगा दीजिए आप सी का वन, बाकी दो ऑप्शन आप एलिमिनेट कर दीजिए। फिर देखिए आप फिरोज़ाबाद चूड़ियों वूड़ियों के लिए, कांच के उसके लिए फेमस है फिरोज़ाबाद, तो चूड़ियाँ ये बी का फोर, और जैसे ही आप बी का फोर लगाएंगे आपको करेक्ट आंसर मिल जाएगा। यानी चुर्क आपका ये सीमेंट के लिए और मेरठ आपका जो है खेल के सामान के लिए, ठीक है। काष्ठ नक्काशी घरेलू, ये किसके लिए है ये काष्ठ नक्काशी घरेलू? सहारनपुर, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये सब वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट वाले हैं ये सब, है ना, इनका याद रखिएगा ये चीज़, ठीक। नेक्स्ट देखते हैं, चौंतीस के बाद आया पैंतीस आपका। निम्नलिखित, निम्न में से उत्तर प्रदेश किस फसल का सबसे बड़ा उत्पादक है? तो इनमें से देखिए कौन सा है, नहीं है पूछा है बेसिकली ये कट, हाँ ये देखिए वही तो मैं सोच रहा हूँ। आलू में भी है, गन्ना में भी है, गेहूं में भी है, चावल में नहीं है, अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया वेस्ट बंगाल है, ठीक है, ये याद रखिएगा। फर्रुखाबाद जाना जाता है तो किसके लिए? तो ये हाथ की छपाई के लिए जाना जाता है, पहले भी ये करवा चुका हूँ मैं। UPSIDC द्वारा विशिष्ट उद्योगों हेतु एक पार्क स्थापित किया जाएगा, उस पार्क को चिन्हित करने के सही स्थान दिखाया गया है, तो कहाँ पर कौन सा पार्क खुलेगा इसमें देखिए, बताइए कि कौन सा सही है इसमें से, ठीक है। देखिए तो इसमें ये बायोटेक्नोलॉजी पार्क ये सही है, लखनऊ में ही खुलेगा। प्लास्टिक सिटी ये आपको कानपुर या डिबियापुर करके ऐसे जगह है उधर बीच में। लेदर टेक्नोलॉजी पार्क ये सही है, उन्नाव में है। अपैरल पार्क ये बेसिकली नोएडा में नहीं है, अपैरल पार्क आपका गाजियाबाद में पड़ता है, ठीक है, ये याद रखिएगा। ये अपैरल पार्क और ये आपका जो है apparel park and hosiery park ऐसे करके है, ये आपका कानपुर में पड़ता है, ठीक, याद रखिएगा। अगर होजरी जुड़ा है तो कानपुर हो जाएगा, और नहीं तो ट्रोनिका सिटी जिसको कहते हैं वो कौन सा है, गाजियाबाद ट्रोनिका सिटी, यानी कि इसमें जो करेक्ट आंसर होगा ये मैच नहीं है। उस जनपद को चिन्हित कीजिए जहां जानवरों के लिए पॉलीक्लिनिक नहीं है, तो ये आप देखिए इनमें सभी में है, यहाँ भी, यहाँ भी, यहाँ भी, झांसी में नहीं है, याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सा फसल चक्र पूर्वी उत्तर प्रदेश के लिए सही है, तो वहाँ पे धान, मक्का, गेहूँ, ठीक है, ये सब खेती होती है किसानी, ठीक, याद रखिएगा इस चीज़ को, बहुत महत्वपूर्ण है, पूछा जाएगा ये समझ लीजिए। इस बार प्रश्नों की संख्या बहुत अधिक होगी, इनको आप हल्के में मत लीजिए, एक दो बार वीडियो को देखिए, थोड़ा स्पीड बढ़ा लीजिएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश में किसान मित्र योजना कब शुरू की गई, तो ये जून 18 जून 2001 से शुरू की गई है। भारतवर्ष में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थापित किया गया था, तो पंतनगर में, ठीक है। यूपी में कितने, यूपी में कितने जो है कृषि विश्वविद्यालय हैं, कमेंट करके बताइए, नंबर बताइए, पाँच हैं, छः हैं, आठ हैं, कितने हैं, या दस हैं। तो पंतनगर में पहला खुला था, ठीक। उत्तर प्रदेश जो कि अब अब यूपी में नहीं है, अब वो उत्तराखंड में चला गया है, ठीक। तो उत्तर प्रदेश में विक्रय अधिवे अधिदेश अधिवेश अधिकतम है किसका, तो ये गेहूं का, याद रखिएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। उत्तर प्रदेश में उगाई जाने वाली निम्न फसलों में किसकी अवधि सबसे न्यूनतम है, मतलब सबसे जल्दी कौन सी फसल हो जाती है, तो मूंग की फसल है जो सबसे जल्दी हो जाती है, ठीक है, उसमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। एशिया में सबसे बड़ी जो चीनी मिल है वो कहाँ पे, खतौली, याद रखिएगा, ठीक। ट्राइसम ये क्या है, ये ग्रामीण विकास का एक कार्यक्रम है, याद रखिएगा। ये कौन से ईयर में आएगा, आया था, आप कमेंट करके बताइएगा, मैं आपको ईयर का वो बताता हूँ। Nineteen eighty five, nineteen eighty six, nineteen eighty seven या नाइनटीन एट्टी नाइन, कमेंट करके बताइएगा इनमें से, या नाइनटीन एट्टी एट। अब आप पांच ऑप्शन में से एक कमेंट कीजिएगा किस में कब आया था ये ट्राइसेम। गीडा क्या है, ये बेसिकली गोरखपुर औद्योगिक विकास प्राधिकरण, ठीक है, ये है इसका नाम गीडा, याद रखिएगा। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित औद्योगिक विकास निगम कहाँ पे है, तो ये कानपुर में है, ठीक है, औद्योगिक विकास निगम, इनका इनकी पूरी लिस्टिंग विस्टिंग सब मैंने दे रखी है, ठीक है, सब मैंने ये जो प्लेलिस्ट बनी हुई है उसमें सब मैंने करवा रखा है, ताबड़तोड़ सीरीज में मैंने करवा रखा है। रोजगार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है, तो हथकरघा है, याद रखिएगा, बहुत बड़ा, ठीक है। उसके बाद ये सब चीनी और ये सब हैं। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक प्रतिशत कर्मचारी कहाँ पे नियोजित हैं, तो कृषि में है, ठीक है, कृषि और संलग्न क्षेत्र कह सकते हैं उसको आप। उत्तर प्रदेश में सीमांत जो कृषक होते हैं बेसिकली उनके पास एक हेक्टेयर से जो कम होती है ज़मीन उनको सीमांत कहते हैं, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा, सीमांत किसान।
भारत में लगभग 80 परसेंट, अप्रॉक्स 80 परसेंट जो है सीमांत किसान है, ठीक है, याद रखिएगा। तो चलिए ये क्लास यहीं पे समाप्त होती है, ये यहीं पे यहीं पे प्रश्नों की ये श्रृंखला समाप्त होती है। श्रृंखला नहीं, इसमें एक दो सीरीज़ और आएगी। बेसिकली इसके बाद अभी जो अगली मैं लेकर आऊँगा ना, तो उसमें यूपी के आर्ट एंड कल्चर, ठीक है, यूपी का आर्ट एंड कल्चर बहुत पूछता है। वैसे मैंने बहुत सारे प्रश्न इसमें करवा दिए हैं, लेकिन फिर भी कुछ प्रश्न जो बचे हुए हैं उनको मैं स्पेशली इसमें करवाऊँगा, और तो एक या दो वीडियो और लेकर आऊँगा मैं, दो वीडियो लगभग। उसके बाद ये यूपी स्पेशल आपका पूरा लगभग हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। तो बाकी आप पढ़ते रहिए, रिवीजन करते रहिए, टेस्ट सीरीज़ लगाते रहिए, ठीक है। स्वास्थ्य का ध्यान रखिए, अपना स्वास्थ्य सही रखिए, तभी सब कुछ हो पाएगा। चलिए ठीक है, जय हिंद।